तो देखे फैंस स्क्रीन के सामने आपको डिफ्रेंट वराइटी के कैना लिली दिख रहे हैं आज मैं इनी की रिपोर्टिंग और केर आपको बताऊंगी कैना लिली का जो प्लांट है बेस्ट समर प्लांट है फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी करता है और यह आपके गार्डन में रहेगा और बहुत सारे बेबी प्लांट अपने आसपास से निकालता रहेगा तो मैं दिखाती हूं आपको बेबी प्लांट यह देखे आपको दिख रहा होगा यहां एक प्लांट है इसके बगल में यह जो साइड से निकल रहा है यह बेबी प्लांट है तो पलाँ छैने गार्डडन में बौहत सारे क Inform के JS online में आज हम इनहें की रिपोर्टिंग करेंगे और छोटी से चीजह चाहिए और बड़े बड़े पॉट में आराम चाहिए मैं सजेस्ट करूंगी कि आप बड़े pot में लगाईए जाद से जादा क्योंकि इसमें से baby plant निकलते रहते हैं तो ये मेरे पास 18 इंच का pot है मैंने इसमें लगाया है और इसमें बहुत अच्छा चल रहा है और flowering भी कर रहा है मतलब कि जो flower आते हैं वो भी कर रहा है इस टैप के एक stick निकलती है बीच में से और उसी पे flowering आती है इसकी जितने भी plant है सभी में से बीच में से निकलते हैं और उनमें flowering होती है तो अभी इसकी flowering खिल कर जड़ चुकी है मैं एक plant पे मुझे दिख रहा है इसका बंच बना हुआ मैं वो आपको दिखा देती हूँ मैं साइड से जाती हूँ फिर आपको दिखाते हूँ इनकी leaves का color जो है वो थोड़ा different different है बट यह सब एक ही plant के हैं और एक में से ही मैंने सब अलग किये हैं तो यह देखिए यह आज खिला था और यह जड़ चुका है ठीक है यह अपने आप गिर जाएगा और यहाँ देखिए यह सामने यह दिख रहा है आपको यह यह इसकी stick ह होती है यह देखिए यह निकलने लग रही है मैं दूर जाके दिखाती हूं आपको यह देखिए इस टिक निकल रही है और इसमें से कुछ ही दिनों में यह इतने सारे flower खिलेंगे ठीक है फ्रेंस तो प्रोप्रोगेशन की बात मैंने आपको बता दी वाटरिंग जो है इस इतने बड़ी-बड़ी लीवस है इनी लीवस में इनका पानी स्टोर होता है तो आप जब भी पानी डालेंगे इसमें मिट्टी चेकर के डालना अगर आपकी मिट्टी सूख गई है अच्छे से तो ही आप वाटरिंग करना ठीक है फ्रेंस तो चलिए इसकी मैंने लगा दिया मैंने कि मैं उनको इसली दे दूँगी ठीके फैंसर मैं इसकी मिट्टी की बात कर लेती हूं तो मैंने इसमें रखा है 50-50% मैंने इसमें गार्डन सॉल जो होती है वो रखी है 30-25% मैंने इसमें रिवर सेंड मिलाया है और घर का बना हुआ मेरे पास कमप जो भी आपके पास हो वो साब इसमें एड करना ठीक है इसके बाद देखिए हम इसमें डालते हैं एनपी के है मेरे पास 19-19 तो मैं इसमें डालूंगी हाफ स्पून ठीक है फंस यह देखिए यह हमने डाल लिया इसके बाद जब भी आप कोई भी प्लांट रिपोर्ट करते हो तो आपको इसमें पंगी पौडर जरूर डालना चाहिए ताकि हमारे प्लांट में कोई भी फंगस वगएर ना हो जाए यह भी मैं हाफ स्पूनी डालूंगी इससे ज्यादा नहीं डालूंगी ठीक है और इसके बाद में डालूंगी डिया पी के दाने साथा डाने डाल आप गिनकर और इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं उसके बाद में बताती हूं यह देखी फंस आपको सामने दिख रहे हैं मैंने तीन प्लांट निकाल लिये हैं फोर है यह देखे और साइड से एक बेबी प्लांट इसमें निकल रहा है तो यह जो पौट लिया है यह मेर जल्दी एक वीडियो में अप्लोड करूँगी बनाऊंगी अप्लोड कर दूँगी एक गिलोई बेल है अभी तक इस पर ग्रोथ स्टार्ट नहीं हुई है बर बाकी सारी जहां भी मैंने लगाई है वहां सभी पर ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है इसलिए मैंने इसके ओपर लिप्स वगएरा को ग्रोव करने में हेल्प करेगा और प्लांट प्लांट को सौक नहीं लगएगा कि मैं पता नहीं कहां आ गया हूं ठीक एट इसको मिक्स कर लेते हैं अजिए इसके बाद में इसमें अपने तीनों प्लांट यह सेट कर लेती हो और जो हमने यह अब बना पानी नीचे से रेन आउट होना चाहिए इतनी वाटरिंग कर देते हैं और नेक्स टाइम वाटरिंग हम जब करेंगे जब हमारे प्लांट की या पॉट की मिट्टी अच्छे से सूख जाएगी तब हम वाटरिंग करेंगे रोज रोज वाटरिंग करने की ज़रूत नहीं है चेक कर लिजे अगर सूख गया है तो आप रोज वाटरिंग कर सकते हो नौर्थ इंडिया में बहुत सी जगा इतनी धूफ होती है इतनी गर्मी होती कि दिन में दो बार भी करनी पड़ जाती है बट मेरे पास जो पॉट है मेरे पास प्लास्टिक के पॉट है तो हम दिन मे में एक बार हमें करने की जरुवत नहीं पड़ती है तो देखे वाटरिंग कर देते है ठीक है मैंने इसका बता दिये है कि आपको इसकी प्लांट निकालता रहता थो इसकी फुट गवेशन ऐसे हो जाती है हाद के बारे में मैं अपको बता ही दिया है से धार भी excit दिन का ग खाट डाल सकते हो मुट्टी भर के खाट आपको डालनी है महीने में एक बार डालना है और लिक्विड फर्टिलाइजर में जो भी आप लिक्विड फर्टिलाइजर बनाते हो वो सारे फर्टिलाइजर डाली है इसमें तभी अच्छे से फ्लावरिंग करनेगा और मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो कि कितने सारे मैंने लिक्विड फर्टिलाइजर बनाए हैं बताई भी है और बनाए भी है उन सब का इस पर यूज करना और मैंने अदिकतर देखा कि इस प्लान पर कोई भी कीडा मकोडा नहीं लगता है फिर भी आप महीने में एक बार इस पर नीम उयल का स्प्रे कर देना ताकि कोई भी प्रॉब्लम हमारे प्लान पर ना आए और मैं धूप की बात करूं तो इसे फुल संद चाहिए जितनी वी देर की धूप आपके टरस पर आती हो उतनी धूप आपको दीज कि मैं बात करूं तो मैं इसको अभी हपते दस दिन के लिए बिल्कुल छाए में रखता हूंगी जहां सूरज की किर्ने इसको टच भी ना करें ऐसी जगह रख देंगे और जब भी कोई इस पर मुझे नई ग्रोथ स्टार्ट होती हुई दिखेगी तो मैं जरूर आपको द